आपको मैं बताने जा रहा हूँ जोणों के दर्द में राम बान है निम्बू का छिलका जी हाँ फ्रेंड्स इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दू कि अगर हमारे यूटूब चैनल लोटस एरवेद इडिया को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो फ्रेंड्स तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्यूंकि हम इसे चैनल के माध्यम से औस्दियों की वो सारी जानकारियां लेकर आते हैं जिन्हें आप इस्तमाल कर अपने जीवन में स्वस्त रह सकते हैं जी हाँ आज हमारे सरीर की सभी बिमारियों की जड़ हमारा आजकल का खानपान है आज हम पौश्टिक भोजन खानी की जगा जंक फूट को एहमियत देते हैं यही वज़ा है कि हम आजकल बिमारियों से घिरे रहते हैं बिमारियों से बचने के लिए हमें सबसे पहले अपने खानपान का ध्यान रखना चाहिए आजकल जोडों का दर्द होना आमबात बन चुकी है जो कि लोगों को उनकी 20 की उम्र में ही सुरू हो जाता है यह एक प्रकोप की तरह है जो आजकल के छोटे उम्र के यवाओं को भी होने लग गया है जोडों का दर्द पैरों के घुटनों, कुहनियों, गर्दन, बाजुओं और कुल्हों में हो सकता है वैयाम के अलावा अपना खान-पान, पौश्टिक और हेल्दी होना चाहिए जो जोडों के दर्द को कम करके तुरंत अराम दिलाए जिहां शायद आपको यह पता ना हो कि आपके घर में एक ऐसा फल है जो पुराने से पुराना जोडों के दर्द को खत्म कर देगा जिहां जिस फल की हम बात कर रहे हैं वो कई तरह के पोसक तत्तों से भरपूर है जैसे के मेगनेशियम, पोटेशियम, केलसियम, फोलिक एसिड, फासफोरस, विटामिन A, C, विटामिन B1 और B6 और इस फल का नाम है निम्बू जिहां वैसे तो आपने निम्बू के फायदों के बारे में जरुर सुना होगा लेकिन आपको किसी ने यह नहीं बताया होगा कि निम्बू का छिलका जोडों के दर्द से परिशान मरिजों के लिए वरदान है जी हां आज हम आपको बताएंगे कैसे आप निम्बू के छिलके से जोडों का दर्द, पुराना दर्द भी दूर कर सकते हैं इसके लिए आपको दो समागरियों की जोरत है जैसे दो निम्बू के छिलके और ओलीव ओईल इस औस्थि को बनाने के लिए आपको सबसे पहले निम्बू के छिलके को ग्लास जार में डाल दिजिए और फिर उसमें थोड़ा सा ओलीव ओईल डाल दिजिए और ग्लास जार को अच्छी तरह बन करके दो हप्तों के लिए इसे वैसे ही छोड़ दे जी हाँ, दो हप्तों के बाद आपका मिस्रन तयार है किसी भी रेस्मी कपड़े में थोड़ा सा यह मिस्रन डाल कर परभावित जगह पर लगाएं तथा बेंडेज से कवर कर ले और पूरी रात इसे अपना काम करने दे तो यह थे दोस्तों चोड़ों के दर्द में राम बाण है निम्भू का छिलका जी हाँ अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें क्यूंकि फ्रेंड्स मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से आपके हेल्थ से समंदित वो सारी जानकारिया लेकर आता हूँ जिसे आप यूज कर अपना इलाज खुद कर सकते हैं और इसका भरपूर लाब उठा सकते हैं दोस्तों प्रेंड्स आप अपना बहमुल्य सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में लिकर भेज सकते हैं दोस्तों और साथ साथ बीमारियों से समंदित सवाल भी हमसे पूछ सकते हैं हम उसका जवाब जरूर देंगे तो स्वास्थ रही है खुश रही है धन्यवाद खैंके दोस्तों